हलो दोस्तों, सालात आपका फिर से, The Creative Nursing Academy के YouTube चनल पर, I hope you all are fine, आज हम बहुत ही इंपोर्टेंट जो वीडियो है, वो डिस्कस करने वाले हैं, जो की होने वाली है आपकी, calculation of expected date of delivery तो किस तरह से आप expected date of delivery को calculate कर सकते हैं, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, इस से एक नए question हर बार exam में पुछा जाता है, तो आप वीडियो में आखरी तक बने रहिएगा, और अगर आप मारा चैनल पर नए हैं दोस्तों, तो आप चैनल को subscribe ज़रूर कीजेगा, ऐस बोलता रहता हूं, लेकिन क्या करें, बोलना पड़ता है, बैसे तो नहीं मांग रहे हैं आप से, सिर्फ subscribe करने के लिए बोल रहे हैं, मातरा नहीं क्रीपा होगी, और आप जो है, क्या कहता है, नर्सिंग उफसर बन जाएंगे, तो यह है नेगलिस रूल्स, ठीक है, expected date of delivery calculate करना, नेगलिस रूल के द्वारा, तो क्या है नेगलिस का नियम, तो हम कहेंगे, कि, LMP प्लस 9 मंथ 7 देस लास्ट मेंशल पीरेड जो है, नेगलिस रूल ना में, जो लास्ट मेंशल पीरेड है, उसके नदर हम 9 महिने और 7 दिन, जोड देंगे, तो क्या जाएगा आपका, क्या जाएगा, expected date of delivery आजाएगे, तो पहले इस बाद को जान रखें, कि, शुद्र क्या है, तो हम कहेंगे, लास्ट मेंशल पीरेड प्लस 9 मंथ एंड 7 देस, तो फर एक्सामपल हम देखें, एक दूसरा तरीका भी है इसका, अगले पेश बताता हूँ, ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे हम, जो लास्ट पीरेड है, लास्ट मेंशल पीरेड जो है, उसमें से क्या करेंगे, थ्री मंथ गठा लेंगे, और प्लस 7 देस कर लेंगे, ठीक है, प्लस 1 यर कर लेंगे, बात एक ही बच्चों, आप 3 महीने गठा के 1 साल जोड़े, और 7 दिन जोड़े, चाहे 9 महीने और 7 दिन प्लस करें, मैं तो यह मानता हूँ, कि 9 महीने और 7 दिन प्लस करना, जाधा असान रहता है, और जाधा सरल रहता है हमारे लिए, दोनों तरह से हम करके देख लेंगे, कोई बात ने, ठीक है, किस तरह से, माल लेते हैं, कि किसी परसन की, जो LMP है, last menstrual period है, वो है 21 माई 2022, ठीक है, last menstrual period जो उस महिला को आया था, महिला आई, और कहरे ही मैं pregnant हूँ, pregnant होने के बाद उसने कहा कि जो मेरा आखरी menstrual period था, वो तो 21 मही को आया था, उसके बाद तो नहीं आया, तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर जोड़ेंगे, कितना जोड़ेंगे, 9 months, 7 days भी जोड़ सकते हैं, तो मही में आप 9 मही जोड़िये, तो मही से जुन, जुलाई, अगस, सेप्टेमबर, ऑक्टोबर, नॉमबर, जनवरी, फर्वरी, ठीक है, फर्वरी आगया, 21 तारिक थी, 21 तारिक के अंदर आप साथ देन दोड़ेंगे, जोड़ दीजी, 22, 23, 25, 27, 28, 28 फर्वरी आपका आगया है, कुन सा साल आएगा, 12, 23, अगले साल होगा, अब इस रूल से देखते हैं, LNP मैनस 3 मंथ, मही कुन सा महीना है, पाच्व महीना है, तो पांच में से तीन घटाएंगे, तो कितने आएगे, 2nd महीना, 2nd महीना कुन सा होता है, फर्वरी होता है, अब इस तारिक के अंदर साथ जोड़ दीजी, साथ जोड़ेंगे, तो कितने आजाएंगे, 28 आजाएंगे, और 2022 के अंदर, एक साल एड करना है 9 मंथ और 7 डेस एड करने के बाद जो आपके पास अंसर आएगा वो आजाएगा आपका last menstrual period ठीक गभराना नहीं है मेरे ख्याल से तिन महीने बेख जाने के बजाए आप 9 मंथ और 7 डेस एड करना जाता सही रहेगा तो आप एड कर दें एग्जाम बार बार इससे कुछा जाता है ठेके मैं आपको एक क्वेशन दे देता हूं आप कमेंड करके बताएं उसका अंसर क्या होगा एक महिला है उसक का एलम्प आप किल्कुलेट करकी मुझे कमेंड बॉक्स में बताएं या फिर में बता दूँँ आपको नहीं आएगा तो चलिए आज की क्लास यहीं तक थैंक्यू सो मच श्रोची है वेग्रेट ट्यू हुआ है टो श्रोची अपको भाता है।